तो दोस्तों आज हमने शूपतिया S1 R पे लेकिन इनका दूसरा भी एक मॉडल है जो कि वीडियो के लिए काफी फेमस है वह है S1 H इसके बारे में प्रत्योसर से कुछ सुनते है कि इसकी खासियत क्या है इसका यूस क्या है और एक यह नमबर जो है क्यों दिया गया है आर तो resolution समझ में आता है लेकिन एक बुले तो video नहीं होता है कि वीडियो नहीं होता है तो प्यों वह ना को भी है तो सबसे पहली चीज़ यह है कि यह लुमिस का फ्लाक्शिफ क्यामरा है फुल फ्रेम लुमिस S1H इसकी सबसे च्री खासित यह है कि यह सिसके वीडियो आपको दे सकता है एमोगी कॉमेट पे और यह एक सिनेमा सेंटरिक क्यामरा है इसमें फिजिकली अंदर एक उप्षिन दिया हुए जिससे आप इसका फिक्वर्सी चेंज कर सकते हैं यह आप पैल, NTSC या पर सिनेमा तिनों में तो किसी भी फ्रेम हट के अपॉर्डिम इसका पस्क्रमाइब सकता है दूसरी सबसे अची चीजिस में यह है कि अभी तक का इंडस्री का अकेला और एक मार्थ कामरा है जो कि Netflix Certified है अगर मैं इस Form Factor की बात करूं और इस तरह के चामरा की बात करूं जो कि आपको एक प्रफेशनल मिललेस कामरा का जो एक फील देता है Form Factor का इसमें और कोई कामरा भी नहीं जो Netflix Certified हो अगर मैं Netflix की ही बात करूं तो इसमें आपके दो में परमेटर होते हैं एक आपका content जो Netflix approved होना चाहिए दूसरा camera Netflix approved होना चाहिए तो इसके शूट करने से आपका 50% काम Netflix वाला अलड़ी हो जाता है फर्ड चीजी है कि इसमें एक in-build V-Log feature है V-Log इसका एक flat color profile है जिसको हम आप आशा में log profile भी बोलते हैं उसके लिए आपको अलग से इसमें कोई device लगाने की ज़रूरत नहीं है ये V-Log आपको in-build मिलता है आपको in-camera मिलता है दूसरी सबसे एची चीज आप इसमें continuous video record कर सकते है आप इसमें continuous video record कर सकते हैं और इसमें dual SD card slot का option दिया है तो आप एक card पर shoot करते समय के दूसरे card पर switch करना चाहें और जब card 2 पूरा भर जाता है तो आप card 1 की ज़री card 3 को swap कर सकते हैं यहाँ पर दूसरी एक चीज मैं इसमें इसमें क्या anamorphic lens पर बोला जाता है वो लगाई जा सकते हैं बिल्कुल बिल्कुल अगर मैं cinema की पिरसे इसमें बात करूं तो C4K, Anamorphic, UHD यह अलग अलग करें के जो 4K के resolutions या aspect ratios होते हैं सारे इस camera में inbuilt हैं और इसके अलावा अगर आप 6K पर जाते हैं तो 6K पर यह आपको full resolution देगा आप 6K में भी Anamorphic के हिसाफ़ से शूट कर सकते हैं और एक अच्छी बात यह है Anamorphic lenses यह हम इस्तिमार करते हैं तो जो आपका preview होता है जो हमको यहां पर preview मिलता है वो थोड़ा सा squeeze होता है वो थोड़ा सा पिछका हुआ होता है जिसका हमें post work में de-squeeze करना पड़ता है तो कितना de-squeeze करना पड़ेगा उसका preview भी आप इसमें on कर सकते हैं तो यह इसका बहुत बड़ा पाई जाए गए अनमॉर्फिक यह साफ़ सारी चीज़े भी होई है दूसरी चीज़ मुझे ही पूसनी दिखते रेगूलर्ली देखा जाएगा तो जैसे बूला जाता है कि इसका पैनसोनिक का V-Lock फिर सोनी का S-Lock कैनन का C-Lock तो यह V-Lock की खासियत जो है तो कि mostly cinema camera में यानि जो high-end cameras उसमें और इसमें यानि जो Canon का C-Series है आपको पता रहेगा वराबरे सोनी की जो अभी A-Series चड़ रही है इसमें जो लॉक का जो difference है तो वी-Lock सबके superior जो बोला जाता है ओके Panasonic V-Lock वीरी गाम पैनसोनिक वीरी गाम इवावन यह जो cameras है again यह cinema यह प्रॉपर सिनेमा camera थे प्रफेशनल cinema camera थे इन आम जो वी-Lock दिया है जो वी-Lock color camera दिया है वही वी-Lock color camera इस camera में दिया है तो जो colors आपको उस cinema camera में मिलता है same color आपको इसमें मिलता है चीजें यहां तक खत्र नहीं होती Panasonic की खुद की एक website है जहां पे आपको LUTs download करने का option मिलता है आप camera में Panasonic के LUTs इंस्टॉल कर सकते हैं आपको in camera LUT इस्तमाल करना है या आपको post work में LUT इस्तमाल करना है या फिर आपको monitor में LUT इस्तमाल करना है उसके body अलग-लग format आपके दिया है आप उस format को चूज करके आप सारे जोगे look-up table के preset से वह आप डॉनलोड कर सकते हैं क्यामरा में यहां पर एक inbuilt cooling fan दिया हुआ है तो यह cooling fan जैसी camera का temperature इक certain level तक जाता है automatically cooling fan start हो जाता है और वो camera को खर्ड़ा रखनी कोशिश करता है अब हो सकता है यहां पर आपका सवाल हो की पंखा चलेगा तो भाई आवाज भी आई उसकी इसा बिल्कुल नहीं है यह multi blade fan है जिसका बहुत low cavitation noise है और यह बिल्कुल भी आवाज नहीं करता दूसरा बहुत चोटे-चोटे features होते हैं जो कि एक camera को professional series तक लेके जाते हैं इसमें front और rear tele lamp दिया हुआ है अगर आप S1X के साथ multi cam shoot करते हैं आपके पास location में over shoulder 2 cameras लगे हैं रॉंग शर्ट में camera लगा यह master camera लगा है और आपको जो subject है वो यह चीज जानना चाहता है कि कौन सा camera इसमें roll कर रहा है तो वो चीज बहुत easy दी सामने अला प्रिडिट कर सकता है सिर्फ उस tele lamp के जलने या बुझने के जरीए जो चीज हम लोग cricket match में या एक studio में देखते हैं cam 1, cam 2, cam 3 को पर tele lamp लगा होता है वो चीज आपको इसमें inbuilt लिती है आप इसमें USB-C के जरीए इसको आप लाइफ पावर दे सकते हैं लाइफ पावर मतलब आपके साथ camera के साथ एक charging kit आता है charging adapter आता है उसी adapter से आप इसको continuous power supply अपने AC power socket से दे सकते हैं दूसरी चीज है कि सम्झो मेरे पाद कि मैरे पाद के टेटाफ है इसमें दो तरह के time code बेसिकली तीर तरह के दिये हुए एक रियाब का time code जब record होगा तब run करेगा दूसरा time code जब camera on होगा जब camera on होगा वहां से time code उसका start हो जाएगा और तीसरा आप multiple cameras के time codes है उसको आप sync कर सकते हैं और अगर आपके पस चार cameras है आप उनका time code sync कर सकते हैं यदि आपके पास एक 4K recording भी लगाएं HDMI के दूर तो आप HDMI के दूर time code का feed लेकर monitor में भी sync कर सकते हैं और अगर आपके पास कोई dedicated audio recording device है अगर कोई भी एक professional cinema camera यूज़ करता है जिए professional cinematographer होता है यह मैं बोलूं पुराने एरा को जिए cinematographer होगा वो shutter angle, iris और gain पर बात करेगा जहां पे हमारे नए cameras आते हैं वहां पे हम shutter speed ISO और aperture की बात करते हैं तो इस camera में आप shutter speed की जगह पे shutter angle भी लगा सकते हैं पर एक्सेंपल shutter angle 90 degree या 110 degree तो same degree of angle आप इसमें डालके बिल्कुल same footage ले सकते हैं दूसरा उन cameras में होता है iris इसमें भी आप iris के स्केमाल कर सकते हैं तीसरा जो cinema lenses होते हैं उनमें एक manual aperture ring या manual focus ring होती है इसमें भी आपके पास एक manual aperture ring और एक manual focus clutch या autofocus clutch का option दिया होगा है यह option आपको professional cinema lenses में मिलता है और सेम चीज़ आपको यहां पे मिली है प्लस यह एक लाइकल certified lenses है तो image quality आप सोच सकते हैं कि कहां से दूसरी चीज़ है कि जैसे last time याने S1R के time ने पूछा था तो यह cinema lenses के लिए यह सब lenses भी काम में आएगी जैसा आपने बोला यह manual करते है तो यह 50 mm है इसमें यह रगाया हुआ है तो क्या बाकि सब में भी वही feature है सर्फ फिजिकली जो यह feature है aperture ring वाला यह कुछ lenses में है कुछ lenses नहीं है दूसरा अगर मैं यहां पर रखे हुए 24-70 mm की lens की बात करूँ अगर हम इसका hood हटाके देखते हैं एक बात तो इसमें भी आपका focusing का system है वह भी आपका clutch system में है तो मेरे इस आपके S लिका हुआ है उसमें वह system दिया हुआ है तो क्यूंकि हम यहां पर cinema की बात करते हैं colors की बात करते हैं तो vector scope, waveform monitor, histogram इस सब चीज़ें आपको इसमें बिल्ट मेंती है दूसरी चीज़ यह कुछ ना चाहता हूँ क्या हम लोग इसको external monitor लगा सकते हैं तो इसमें अलग से मैं इसके hot shoe make attachment के थूप external monitor लगाके और यहां पर मेरे बास full HDMI A type port है इसके थूप में directly monitor को attach कर सकता हूँ इसमें किसी भी तरह के हमको converter के जरूवत नहीं बने होपे Normally problem क्या आती है कि जो monitor होते हैं वो 6K होते हैं, camera 6K है, cable भी 6K या 4K तक होती है लेकिन converter हमारा उतनी speed deliver नहीं कर बाता है, तो इतने लाफों का equipment लगाने के बाद हमारा सिफी converter की वजह से हम वो quality नहीं दे पाते हैं, तो इसमें वो problem भी हता है आगे NQ कि हम cinema centric features की बात करते हैं, बहुत ही exclusive जोसका feature है वो यह है किसी भी shot filmmaker, indie filmmaker, documentary filmmaker, wedding filmmaker, wedding photographer, wedding video maker, anybody, anybody who's making a video, motion pictures, slider shots अपका favorite होता है इस camera को बिनना एक physical slider पे लगाए आप इसस slider shot ले सकते हैं आपको जिप camera को इस तरीके से एक stable platform पे रखना है, जैसे समय table पे रखा है या पिर आप अगर किसी location पे वहाँ पे किसी चीज़ पे रख सकते हैं आप इसमें 4K life drop नाम के feature को on कीजिए और आपको 40 seconds का एक full HD clip मिलेगा जिसमें audio भी साथ में recorded होगा slider shot का सिर्फ यह मतलब नहीं कि आपका camera left to right pan करेगा आप उसको dolly in या dolly out effect भी दे सकते हैं आप उसको diagonally zoom का effect भी दे सकते हैं और बहुत साए लोग की requirement होती है कि अगर हमारे पास एक इस तरह का zoom lens है तो video record करते समय मतलब जिस समय shot चल रहा होता है उस time के हम पोशिश करते हैं कि हम manually zoom करें लेकिन किसी का भी मैंने आश तक नहीं देखा ही किसी का भी हाथ कि इतना stable हो कि बिना जर्ब के आप zoom कर सके वो चीज भी यह चीज फटम करते हैं हम तो यहाँ पर प्राइम लेंस की बात कर रहे हैं सोचिए आप प्राइम लेंस में जूम करते हैं और यह सब आप इन क्यामरा करते हैं इसमें कोई पोस्प्रडक्शन इंवाल्ब नहीं क्या यह फीचर सित्के में भी आइवेलेबल हैं बिल्खुल किसी भी रेजूशन में आप शूट करेंगे आप कोई इस्लाइडर वाला शॉट इन बिल्ट मिलेगा आप चाहें 24 fps पे करें 30 fps पे करें या फिर उसको आप 50 fps पे करें ऑप्शन अबिल्गुल इसका maximum fps कुतना है अगर में इसमें वीडियो बी बात करूं तो इसका minimum और maximum दोनों की बात करूंगा minimum यह 1 fps वीडियो ले सकता है और maximum यह 180 fps वीडियो ले सकता है तो 180 वीडियो आपकी लिए slow motion और 1 fps अगर हम लेते हैं तो हम इससे hyperlapse वीडियो भी बना सकते हैं सब एच का है सच कोई मीनिक तो हम लोगों इन भी आज तक कोई नहीं किया बट जब ये ये क्यामरा आया था तो ये इस सेग्मेंट का फ्लैक्शिप क्यामरा था और एच से हम इसको एक हाई परफॉर्मेंस के रूप में देखते हैं तो कही ना कही वो इसका एक मेनिक है दूसरी चीज है कि है आप हमारे चानल के आए आपने इतनी सब बाते की इसके लिए मैं आपका तहे दिल से दुन्यवाद करना चालता हूँ